लॉंच होने के सिर्फ वन मन्स के अंदर Fortuner की बुकिंग्स 5000 को क्रॉस कर चुकी हैं 6 जनवरी को New Fortuner को इंडिया में लॉंच किया गया था वन मन्स के अंदर Fortuner और Fortuner Legendr दोनों को 5000 से भी जादा कश्मर्स बुक कर चुके हैं जो की काफी बड़ी बात है अपने सेग्मेंट में Fortuner का मार्केट सेर 53% का है अब तक Fortuner के 1.7 लाक मॉडल्स इंडिया में सेल किये जा चुके हैं इंडिया में सबसे पहले Fortuner 2009 में लॉंच हुई थी इसके बाद Fortuner के 1 जनशन मॉडल को टोड़ा ने 2016 में लॉंच किया था 2016 के बाद Fortuner और Fortuner लेजेंडर इंडिया में 6 जनशन किये गए थे Fortuner फेसलिट में total 7 variants आपको देखने को मिलते हैं 2 petrol और 4 diesel इंडियान का option Fortuner फेसलिट में मुझूद है बहतरीन लुक वाली new लेजेंडर को इंडिया में पहली बार introduce किया गया है लेजेंडर Fortuner का top model है जो की 37.58 लाक रुपीज की price tag के साथ आता है लेजेंडर में जो चीज आपको सबसे बहतरीन देखने को मिलेगी वो इसके बहतरीन लुक्स है 4 into 4 wheel drive system आपको लेजेंडर में देखने को नहीं मिलेंगे ये SUV सिर्फ 4 into 2 wheel drive system के साथ ही मुझूद है Fortuner facelift को इंडिया में 29.98 लाक रुपीज की price tag में launch किया गया था इसके बाद Fortuner facelift के top model की कीमत 37.43 लाक रुपीज रखी गई थी sales के मामले में Fortuner के आसबास भी कोई SUV इस segment में नहीं है full size SUV के sale chart में Fortuner का नाम आपको हमेशा ही सबसे आगे देखने को मिलेगा December 2020 में Toyota ने Fortuner के 584 models को sale किया था आपको याद होगा कि Fortuner से कुछ में पहले new Innova भी launch की गई थी new models के सांथ Toyota के sales अभी और भी ज़्यादा बढ़ने वाले हैं आप ये बिल्कुल expect कर सकते हैं कि new Fortuner की bookings आगे चल कर और भी ज़्यादा बढ़ हैं तो Fortuner के इतने बहतरीन bookings के बारे में आपके क्या thoughts हैं ये हमें comment करके ज़रूर बढ़ाएं और दोस्तों ऐसी ओटो अपडेट के लिए प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें